हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel jeet technical education में। फ्रेंड्स, आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि राजस्थान बीएसटीसी यानी कि प्री डीएलएड का आप एडमिट कार्ड घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन में इजीली कैसे डाउनलोड कर पाओ, क्योंकि आपको पता होगा कि इसका एग्ज़ाम जो है 31 अगस्त 2020 को जो है कंडक्ट करवाया जाएगा। तो इसका एग्ज़ाम जो है फिक्स हो चुका है। अगर आप किसी भी फेक न्यूज़ के बहकावे में आ रहे हैं तो ऐसा कुछ नहीं है कि इसका एग्ज़ाम पोस्टपेंड किया जाए, स्थगित किया जाए। तो इसका एग्ज़ाम जो है कंफर्म है, डेट इसकी कंफर्म है, जो कि मैं आपको ऑफिशियल साइट पे भी दिखा दूंगा। तो आप एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड कर पाएंगे, चाहे आपके पास एप्लीकेशन आईडी हो या ना हो, या पासवर्ड आप भूल गए हैं तब भी आप जो है वहाँ से एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए आपको पूरा प्रोसेस जानना होगा, तो बने रहिएगा मेरे साथ इस वीडियो में अंत तक। साथ ही चैनल को अगर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को दबा लो ताकि आने वाली नई वीडियो की जानकारी आपको मिल सके सबसे पहले। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मोबाइल से एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है तो आपको सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन के गूगल क्रोम को खोल लेना है। गूगल को खोलने के बाद में यहाँ पे आपको जाना है, यहाँ पे टाइप करना होगा आपको प्री डीएलएड, इस प्रकार से लिखना है प्री डीएलएड, जो कि राजस्थान बीएसटीसी की ऑफिशियल साइट है। तो इसे लिखने के बाद में आपको सर्च कराना होगा। तो जैसे ही आप सर्च कराएंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा, pre D L Ed dot com pre D El Ed examination 2020। तो सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक करना होगा। तो जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। प्रारंभिक शिक्षा विभाग राजस्थान सरकार, कार्यालय समन्वयक प्री डीएलएड परीक्षा एवं पंजीयक शिक्षा विभागीय परीक्षाएं राजस्थान। तो सिंपली आपको इसे स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे की तरफ जाना है। तो आप नीचे से जाने से पहले मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ, ये देख सकते हैं कि इसकी जो परीक्षा 31 अगस्त 2020 को जो है आयोजित कराई जाएगी, जो कि यहाँ पे नोटिफिकेशन ये चल रही है। उसके बाद में आप यहाँ पे नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको एक फॉर कैंडिडेट का जो है ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ पे है नीचे प्रिंट एडमिट कार्ड, सिंपली आपको प्रिंट एडमिट कार्ड पे क्लिक करना होगा। तो जैसे आप प्रिंट एडमिट कार्ड पे क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। ये लॉगिन पैनल यहाँ पे देख रहे हैं, लिखा है लॉगिन पैनल। यहाँ पे आपको अपनी एप्लीकेशन आईडी डालनी होगी। यहाँ पे एप्लीकेशन आईडी में आपको वो आईडी डालना है जब आपने एप्लीकेशन फॉर्म ऑनलाइन किया था, जहाँ से भी ऑनलाइन फॉर्म किया था, तो आपको उस एप्लीकेशन फॉर्म का जो प्रिंट होगा उसमें जो है एप्लीकेशन आईडी मिल जाएगी, आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद आपका जो पासवर्ड है यहाँ पे डाल देना होगा। सारी डिटेल फिल करने के बाद में नीचे आप जाएंगे तो आपको लॉगिन का बटन मिल जाएगा। आप इस पर लॉगिन करके अपना एडमिट कार्ड इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। या फिर अगर आप जो है किसी भी कारण से अपना एप्लीकेशन आईडी भूल गए, आपके पास प्रिंट आउट नहीं है, तो आपको यहाँ पे नीचे जो है इसी जस्ट बगल में मिलता है फॉरगेट एप्लीकेशन आईडी का ऑप्शन। तो सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक करना होगा। तो इसको क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ से सबसे पहले अपनी एप्लीकेशन आईडी प्राप्त करनी होगी। उसे कैसे मिलेगी, देखिए यहाँ पे आपको अपना नाम डालना होगा, मदर नेम डालना होगा, मोबाइल नंबर डालना होगा, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ डालना होगा यानी कि जन्म तिथि। ये सारी डिटेल फिल करने के बाद में आपको नीचे जाएंगे तो ये सबमिट का बटन मिलता है। तो जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपके जो मोबाइल नंबर है उस पर जो है आपकी जो एप्लीकेशन आईडी है वो भेज दी जाएगी और उसके बाद में आप जो है अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। या फिर आप पासवर्ड भूल जाते हैं तो यहाँ पे फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन मिलता है, तो इस पर क्लिक करना होगा। तो जैसे आप क्लिक करोगे तो आपको अपने यहाँ पे एप्लीकेशन आईडी डाल देनी है और मोबाइल नंबर डाल देना होगा। उसके बाद गेट लॉगिन डिटेल पे क्लिक करेंगे, उसके बाद आपका जो है लॉगिन हो जाएंगे। तो इस प्रकार से आप इजीली जो है अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करने में कोई भी समस्या आ रही है तो आप अपना यानी कि आईडी, एप्लीकेशन आईडी और पासवर्ड जो है हमारे वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप हमारे थ्रू भी अपना जो है एडमिट कार्ड डाउनलोड करवा सकते हैं। तो हमें आशा है जानकारी आप लोगों को ज़रूर अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही अपने फ्रेंडों के साथ शेयर कर दीजिए। Thank you.